नमस्कार, आप देख रहे हैं The National TV और मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान। आर्यन खान की गिरफ्तारी पर Shatrughan Sinha ने दिया चौंकाने वाला बयान, कहा शाहरुख खान की वजह से है उनका लड़का ऐसा। बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता Shatrughan Sinha ने ई टाइम्स के साथ बातचीत में शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान के कथित ड्रग मामले को लेकर बात की है। आर्यन खान को मुंबई से गोवा जा रहे क्रूज शिप पर NCB की छापेमारी के बाद गिरफ्तार किया गया था। Film Industry के बारे में बात करते हुए Shatrughan Sinha ने कहा, कोई भी आगे नहीं आना चाहता। हर कोई सोचता है कि ये हमारी प्रॉब्लम्स नहीं है और जिसकी भी है वो खुद इससे निपटेगा। वो चाहते हैं कि इंसान अपनी लड़ाई खुद लड़े। इंडस्ट्री डरे हुए लोगों का एक ग्रुप है। गोदी मीडिया की तरह ही वो गोदी कलाकार हैं। क्या शाहरुख खान को उनके धर्म के आधार पर निशाना बनाया जा रहा है? इस बारे में Shatrughan Sinha ने कहा, हम ये नहीं कह सकते कि इस मामले में उनका धर्म बीच में आ रहा है या नहीं, लेकिन कुछ लोगों ने अब इस सब्जेक्ट का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है, जो बिल्कुल भी सही नहीं है। जो भी भारतीय है वो भारत का पुत्र है और हमारे संविधान के तहत सभी एक समान हैं। आर्यन को निशाना बनाए जाने पर शत्रुघ्न ने आगे बात की और कहा, मुझे लगता है कि शाहरुख खान ही कारण है कि उनके लड़के को निशाना बनाया जा रहा है। शत्रुघ्न ने मामले के बारे में आगे बात करते हुए कहा, हम ये भी जानते हैं कि उन्हें आर्यन के पास कोई ड्रग नहीं मिली है और ना ही उनके पास कोई आपत्तिजनक सामग्री है। अगर उन्हें ड्रग्स मिली भी तो सदाल की है, लेकिन इस मामले में ऐसा नहीं होता है। आर्यन और बाकी को गिरफ्तार करने के बाद एक और बड़ा सवाल जो पूछा जाना चाहिए, यूरिन और ब्लड टेस्ट क्यों नहीं किए गए? आमतौर पर इस तरह के मामलों में ऐसा ही किया जाता है। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The National TV Vanshika Chauhan के साथ। साथ ही हमें सपोर्ट कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके।